चोला पहन के लड़कियों की बात करते हैं, चोला पहन के हत्या करने की बात करते हैं। चोले के पीछे क्या है बताइए? चोले के पीछे क्या है? चोले के पीछे इनके अपराध है, चोले के पीछे इनके तांडव है, चोले के पीछे इनके पाखंड है। ऐसे पाखंड और बहुरूपीय लोगों से ये देश की जनता को समझना होगा कि भारतीय जनता पार्टी तोड़ो की राजनीति कर रही है। कि
देश दुनिया के अंदर में क्या माहौल बनाया जा रहा है। सबसे पहले पंडित जी आपका स्वागत है Ds4 News में। क्या चल रहा है पंडित जी, आपके रहते ये हाल?
आपने जिस तरह से कहा तिलक भी कलावा भी, आप बताइए क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग ये बताएंगे कि कौन कलावा बांधेगा कौन तिलक लगाएगा? इस देश में नफरती चिंटू लोग जिस तरह से आज बताइए, आज इस देश में लोग कह रहे हैं हिंदू खतरे में है। अरे भाई, देश का राष्ट्रपति हिंदू है, देश का प्रधानमंत्री हिंदू है, केंद्रीय मंत्रिमंडल हिंदू है, सेना प्रमुख हिंदू, जल सेना, थल सेना, वायु सेना, सबके हिंदू कार्यवाहक हैं। और भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में हिंदू खतरे में है। पत्रकार महोदय, जिस, जिस तरह से आज देश में नफरत फैलाना जा रहा है अजान और हनुमान चालीसा को लेके, क्या इस देश में अजान के नाम पे अंजन पुत्र महाबलिदाई, आप बताइए अंजनी के पुत्र जो वायु पुत्र कहे जाते थे, बजरंगबली वायु पुत्र थे, जिन्होंने भगवान राम की शरण में भगवान राम के लिए उन्होंने रक्षा करने का काम किया, ऐसे पाखंडी लोग इस देश में आ गए हैं कि भगवान राम को, हनुमान जी को, ब्रह्मा विष्णु महेश कृष्ण सबको इन्होंने राजनीति में घुसड़ने का काम किया है।
बात तो सुनिए।
ये राजनीति आस्था का प्रतीक है। भगवान श्री राम हमारे आस्था है, बजरंगबली हमारे आस्था है। और जो लोग कहते हैं कि अजान लाउड स्पीकर उतरना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं हम लाउड स्पीकर, आपने बनारस की वीडियो देखी है नहीं देखी है? हैं? चप्पल पहन के लोग किताब लेके हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं, तो ये ढोंगी लोग हैं, ये ढोंग करने का काम करते हैं इस देश में।
अरे पांडे जी बात तो सुनिए,
अरे भाई आप, आप, आप बताइए, क्या आपके यहाँ कभी श्रीमद् भागवत नहीं, सिर्फ सुनिए पत्रकार, श्रीमद् भागवत आपने सुना है कभी?
अरे मेरी बात तो सुनिए। एक
नौ दिन का होता है श्रीमद् भागवत, और हाँ वो हनुमान पाठ होता है बिना लाउड स्पीकर के लग, होता है कार्यक्रम। ये क्या भारतीय जनता पार्टी बताएगी ये हनुमान चालीसा लाउड स्पीकर? अरे मैं कहता हूं, अगर आपको लाउड स्पीकर के कुछ लोग पांच वक्त नमाज भी करने लगे हैं, हिंदू हो के करें पांच वक्त हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, पांच वक्त हनुमान चालीसा होता है? आप बताइए, सनातन धर्म में पांच वक्त हनुमान चालीसा होता है? हाँ बताइए।
नहीं, सवाल मेरा ये है कि लोग वह ये कह रहे हैं कि जब उनके जब बज सकता है, उनका अजान हो सकता है, नमाज हो सकता है लाउड स्पीकर में, तो हमारा फिर क्यों नहीं हो सकता? लोग ये सवाल, तो आप तो खुद वही महाराज पंडित जी हैं, आप बता दीजिए कि मतलब
फिर मैं कहा, इस देश के प्रधानमंत्री हिंदू, इस देश के राष्ट्रपति हिंदू, इस देश के गृह मंत्री हिंदू, क्या आज़ादी के उन्नीस के बाद हमारे घर में जब भागवत होती थी तो लाउड स्पीकर पहले लगता है, ये किसी को दर्शाने की बात है? कौन दर्शाता है ये? भारतीय जनता पार्टी है जो संगठन के नाम पे देश में तांडव करने का काम करती है, खाना के नाम पे, हिजाब के नाम पे, मुर्गा के नाम पे, मछली के नाम पे। अभी मजार शब्द नहीं आपको सुनाई दिया होगा, गुजरात चुनाव से पहले मजार भी आ जाएंगे कि मजार रहे हैं। देखिए, इस वक्त मैं आयतें भी, मैं बाइबिल भी पढ़ता हूँ, कुरान भी पढ़ता हूँ, गीता भी पढ़ता हूँ, रामायण भी पढ़ता हूँ। आप बताइए, क्या इस देश में भारतीय जनता पार्टी क्या कहना चाहती है कि आप हनुमान चालीसा के नाम पे क्या राजनीति करना चाहते हैं? हम इस देश में सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, तो हम पाखंडी नहीं हैं, हम ढोंगी नहीं हैं। अरे मोदी जी, ढोंग करना बंद कीजिए, इस देश की जनता को गुमराह करना बंद कीजिए। आप बताइए, नारा तकबीर, नारा तकबीर करके कोई ले जाके मंदिर पे झंडा लगाता है भगवा? भारतीय जनता पार्टी के लोग जिस तरह से हिंदू युवा वाहिनी, बजरंग दल, ये लोग जिस तरह से एक हमारे भगवे झंडे को जो शांति का प्रतीक है उसके प्रति ये तांडव करने का काम करते हैं। मैं भगवान बजरंगबली के द्वारा जो गदा का संहार होगा वो भारतीय जनता पार्टी का न होने का, का समय आ गया है, क्योंकि इस कलयुग में हनुमान जी हैं अभी विराजमान है और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए सबसे खतरनाक है, क्योंकि लंका को उन्होंने ध्वस्त कर दिया था और लंका में डंका बज गया है। आस्था के नाम पे आप बनारस में, काशी में जाइए, हम अयोध्या
तो लोग कह रहे हैं कि हनुमान चालीसा पढ़ना क्या आप लोगों को ढोंग लगता है क्या?
बिल्कुल आप जूता पहन के पढ़ रहे हैं तो ढोंग नहीं है। हमें आप बताइए, अब नाली के पास हम खड़े हैं, हम कहीं भी खड़े हैं, आप बोलिए हनुमान चालीसा पढ़िए, आप बोलिए यहीं रामायण पढ़िए, तो क्या हमारे लिए सनातन धर्म में हमारे धर्म के नाम पे लोग वो करने का काम करते हैं, ढोंग करने का काम करते हैं, पाखंड करने का काम करते हैं, चोला पहन के लड़कियों की बात करते हैं, चोला पहन के हत्या करने की बात करते हैं। चोले के पीछे क्या है बताइए? चोले के पीछे क्या है? चोले के पीछे इनके अपराध है, चोले के पीछे इनके तांडव है, चोले के पीछे इनके पाखंड है। ऐसे पाखंड और बहुरूपीय लोगों से ये देश की जनता को समझना होगा कि भारतीय जनता पार्टी तोड़ों की राजनीति कर रही है, हम जोड़ों की राजनीति कर रहे हैं। हम देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी के एकता की बात करते हैं, सभी समाज के खुशहाली की बात करते हैं। सनातन धर्म कहता है सर्वे भवन्तु सुखमा, सभी लोग सुखी हों, सभी लोग निरोग हों, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास के नाम पे सबका विनाश करने का काम किया है। ऐसी भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से जब तक हटाया नहीं जाएगा तब तक इस देश में तांडव होता रहेगा।
आपने कुछ देर पहले इस बात का जिक्र किया था कि कुछ लोग जो हिंदू संगठन के लोग हैं उनका ये कहना है कि हम लोग पाँच टाइम चार टाइम जो है जब जब नमाज होगा तब तक हम लोग जो है अपना हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, लेकिन उन्हीं लोगों का ये भी कहना है कि कुछ दिनों के बाद जो है हम हिंदू रीति रिवाज से दो टाइम पढ़ेंगे।
बताइए, मैं कहता हूँ जो पांच वक्त के हनुमान चालीसा की बात करते हैं, इस वक्त रमज़ान चल रहा है, उनका टाइम सुबह सहरी के समय वो नमाज का टाइम बदलता रहता है। मैं जो ये ढोंगी लोग हैं, मैं इनको कह देना चाहता हूँ, जरा मस्जिदों में पता कर लीजिएगा कि नमाज कब और कितने टाइम, कौन से दिन कितने टाइम नमाज है। नहीं कहीं वो नमाज पढ़ लें, आप हनुमान चालीसा ना पढ़ पाएँ। अब आप बताइए, हम पूजा करवाएंगे तो हम क्या टीका नहीं, हम शंख नहीं बजाएंगे, हम क्या बांसुरी बजाएंगे? जब कथा सत्यनारायण भगवान की व्रत कथा होगी तो उसमें बांसुरी थोड़ी बजाया जाता है, उसमें शंख बजाया जाता है। और ये भूत पिशाच है। बजरंग बली की जो हनुमान चालीसा है उसमें सबका प्रलय उसी इस चौपाई में लिखा गया है कि जो लोग भगवान बजरंग बली को जो नहीं मानते हैं, जो बजरंग बली के नाम पे ढोंग करने का काम करते हैं, उन सब का सत्यानाश होना तय है, क्योंकि ये लोग सत्यानाशी लोग हैं। ऐसे लोगों का खात्मा होना तय है। और जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्त देखी तिन तैसी हैं, क्योंकि ये लोग, ये बाबा आप ये मत कह दीजिएगा कि आप जूता पहन के एक चौपाई बता दिए, क्योंकि इस देश में पत्रकार लोग ना, ये बस इनको एक मुद्दा चाहिए कि अजान आया, हनुमान चालीसा आई, पहुंच जाओ अजान पे, क्या आपका बयान है? तो ये समझाना पड़ता है। नहीं कुछ लोग तो अब कहने लगे तो देशद्रोही हैं। तो आए इस देश में
तो ये माहौल चल रहा है, उस सब मुद्दों को देखते हुए आपके मन में क्या चलता है?
हमारे मन में ये कह रहा है कि आपकी स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। अगर आप दिल से आस्था से मानते हैं भगवान को तो आपको माइक और लाउड स्पीकर लगाने की नहीं जरूरत है। अगर आप भगवान को मानते हैं तो आप दिल से मानिए। अभी नहीं है हम भगवान को मानते हैं तो कथा रोड पे सुनेंगे, ये नहीं है हम रामचरितमानस को पढ़ते हैं तो उसको रोड पे बैठ के पढ़ें। इस देश को एक लोग खंड खंड करने की बात करते हैं और कुछ लोग पंद्रह साल बाद अखंड भारत की बात करते हैं। तो वो अखंड भारत की नहीं बात करते हैं, वो खंड खंड कराने की बात करते हैं। कुछ दिन पहले तो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी कहते थे कि इस देश में कुछ मौन लोग थे, अब तो वही मौन है, आवाज़ नहीं आ रही है उन।
चलिए।